दोस्तों, Salman khan की film Radhe your most wanted भाई 13 मई को रिलीज़ की जाएगी OTT प्लेटफॉर्म जी प्लेक्स और साथ ही साथ वर्ल्ड वाइड सिनेमा घरों में। दोस्तों, सभी को लग रहा है कि Salman khan की जो Radhe है वो फ्लॉप होने का सौदा बनी है, क्योंकि सिनेमा घर भारत में वो रिलीज़ नहीं हो पा रही है। लेकिन दोस्तों, आप लोगों का मानना बिल्कुल गलत है। Salman khan ने जो दोस्तों यहाँ पे स्ट्रेटजी अपनाई है, ये फिल्म पहले ही दिन सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी और बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट का सौदा बनेगी। अपनी कमिटमेंट पे अड़िग रहे दोस्तों Salman khan पहले ही दिन 200 करोड़ से ऊपर की कमाई करने वाले हैं। अब आप सोचेंगे कैसे? दरअसल दोस्तों, ये फिल्म टीवी पर रिलीज़ हो रही है। टीवी पर आप एक चैनल का रिचार्ज कराएंगे और अपनी फैमिली को एक साथ दिखाएंगे। ऐसे में दोस्तों पहले दिन एस्टिमेट 80 लाख टीवी पर ये फिल्म चल सकती है, क्योंकि दोस्तों हर घर में आजकल टीवी तो होता ही है और टिकट की रेट है ढाई सौ रुपये। यानी कि दोस्तों ढाई सौ रुपये को अगर 80 लाख टीवी में देखा जाएगा तो ये होती है 200 करोड़ की कमाई, क्योंकि ये फिल्म 250 रुपये में आप एक ही बार देख सकते हैं। तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ी अर्निंग है पहले ही दिन। और तो और ये फिल्म दोस्तों ओवरसीज सभी सिनेमाघरों में रिलीज़ हो रही है। बड़े-बड़े देशों में इसे सिनेमाघर में काफ़ी अच्छे तरीके से स्क्रीन मिली है। ऐसे में दोस्तों इसका वर्ल्ड वाइड कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा आका जा रहा है और ये फिल्म दोस्तों विदेशों में भी पहले दिन कर सकती है भारी कमाई, जिसका दोस्तों एस्टिमेट अगर आंकड़ा देखा जाए तो ये है 20 करोड़ रुपए की। ऐसे में Salman khan की Radhe पहले ही दिन बॉक्स ऑफिस पे 220 करोड़ की कमाई करने वाली है। फिल्म का बजट दोस्तों रखा गया है 130 करोड़ रुपए, जो कि पहले ही दिन इसको दोगुने तरीके से Salman khan वसूल करने वाले हैं। और दोस्तों आने वाले दिनों में भी ये फिल्म अच्छी से अच्छी कमाई करेगी और इसका दोस्तों लाइफ टाइम कलेक्शन 500 करोड़ से ऊपर जा सकता है। ऐसे में कह सकते हैं कि Salman khan ने अपनी कमिटमेंट भी पूरी की और फिल्म में प्रॉफिट का सौदा भी रखा। बस खैर उम्मीद यही करते हैं कि Salman khan इसमें रेस 3 जैसे लोगों का भरोसा ना तोड़े और फिल्म थोड़ी ज़बरदस्त हो। आपको क्या लगता है दोस्तों, वांटेड का दूसरा भाग Radhe कैसी होगी? कमेंट सेक्शन में बताएं और सब्सक्राइब करें दोस्तों Dekho Dekho, ताकि और भी खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले।